ओम सर्वाबाधा विनिर्मुक्तो धनधान्य सुतान्विता मनुष्यो मत्प्रसादेन भविष्यति न संशयः। सर्वस्वरूपे सर्वेशे सर्वशक्ति समन्विते भयभस्त्राहिनो देवी दुर्गे देवी नमोस्तुते। नमस्कार। नवरात्र के शुभ अवसर पर माँ भगवती की आराधना करने का नियम भारतीय शास्त्रों में अनादिकाल से प्रशस्त है और जो लोग माँ भगवती के, के इस स्वरूपों का, इन विभिन्न स्वरूपों का ध्यान कर इन नवरात्रों में उनकी आराधना करते हैं, उनके जीवन में कल्याण, उनकी मनोकामना सिद्धि का अवश्य मार्ग प्रशस्त होता है। और ये हमने अपने अनुभव से देखा और दिल्ली में हमने विवेकानंद योगाश्रम में माँ भगवती का जो श्री विग्रह आपके समक्ष उपस्थित है, यहाँ आकर ऐसे ऐसे चमत्कार देखे हैं कि जिनसे माँ भगवती का साक्षात शक्ति का जो एहसास है अपने जीवन में उत्पन्न करके हम सबको मार्ग प्रशस्त करने का रास्ता प्रशस्त होता है। कैसी जीवन में समस्या हो, उन सब का मार्ग ये नवम भगवती का जो नवम स्वरूप है, जिसको सिद्धिदात्री भगवती कही गई, समस्त सिद्धियों को देने वाली भगवती हैं। आपकी जो मनोकामना है उसके अनुसार से फल प्राप्ति के अवसर है। ये तो प्रसाद का अवसर है, यानी आपने इतने दिन लगातार साधना करी और उसके बाद आपकी मनोकामना सिद्धि का जो मार्ग प्रशस्त होने वाला है उसका यानी प्रसाद स्वरूप मिलने वाला है। तो आपको क्या करना चाहिए इस दिन? इस दिन माँ भगवती का यज्ञ करना चाहिए, दुर्गा सप्तशती का यज्ञ करना चाहिए, Durga जी के मंत्रों का यज्ञ करना चाहिए। अब बहुत सारे क्लिष्ट क्लिष्ट मंत्र भी हैं, तो ऐसे में क्या करें? एक मंत्र है भगवती का, वो मैं आपको देने जा रहा हूं, जो खासतौर पर यदि कोई भी जातक केवल नवरात्र के नवमी के अवसर पर इसका जप कर ले तो जीवन में कल्याण चमत्कार उपस्थित हो सकता है। ना तो आपको बहुत ज़्यादा कोई मेहनत करने की आवश्यकता। सिद्ध कुंजी का स्तोत्र, ये ऐसा दिव्य स्तोत्र है कि जो भगवती के मंत्रों के द्वारा भगवती का आशीर्वाद आपके जीवन में प्राप्त हो जाता है। उसमें कहा गया न कवचम न अर्गल स्तोत्रम न कीलकम न रहस्यकम न सुक्तम नापि ध्यानम चनन्यासो न चवार्चनम कुंजिका पाठ मात्रेण Durga पाठ फलम लभेत अति गुह्यतरम। यानी ऐसा गुह्य है कि जिसके द्वारा, जिसको रहस्य का वर्णन शास्त्रों में किया ही नहीं जा सकता। केवल इस मंत्र का, स्तोत्र का पाठ कर लेने मात्र से Durga पाठ का संपूर्ण जो फल है वो प्राप्त हो जाता है। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच ओम ग्लों हुं क्लीं जुं से ज्वले ज्वले ज्वल जल प्रजल प्रजल ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच ज्वल हंग संग लंग शंग पट स्वाहा। ये मंत्र ऐसा है कि जो भगवती के समस्त मनोकामना, जो आपके मनोकामना है उसको फल देने वाला है और अद्भुत रूप से कल्याण करने वाला। इसी मंत्र का जप करते हुए दुर्गा सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का जो व्यक्ति पाठ कर लेते हैं उनके जीवन में कल्याण का मार्ग प्रशस्त हो जाता है। बहुत लंबे समय तक केवल विश्वास की आवश्यकता है, श्रद्धा विश्वास के साथ जिन्होंने भी किया उनके जीवन में कल्याण का मार्ग प्रशस्त हुआ। तो आप भी माँ भगवती की आराधना करने के लिए इस नवमी के अवसर पर इस मंत्र का जप करके जीवन में कल्याण का मार्ग प्रशस्त करें। नमस्कार।